हम्जा अब वाकई जा रहे हैं? तो आपको क्या लग रहे है? वो मजाग कर रहे हैं. इतना बड़ा हो गया? आज तक कभी मुझे छोड़ कर नहीं गया. आज उस लड़की की वज़े से मेरा बेटा मुझे छोड़ कर दूसरे मल्क जा रहे है. तो आप रोक लेना उन्हें. जैसी माँ है आप. बेटे के दिनकी खुआश को नहीं समझती. जिद लगा रहे हो ना तुम सब मुझ से? जिद तो आप ने लगाई भी है. पहले आपकी ये जिद थी के पता नहीं उसके माबाप कौन है? उसके अमी अबू का पता चल गया है. तो अब आपको किस बात की चेर है? मेरा फर्मा बर्दार बेटा. सिर्फ उस लड़की की वज़े से वैसा नहीं रहा है. तो अमी आप भी तो वैसी नहीं रहीं. पहले आप हमारी हर छोटी से छोटी खुआश को पूरा कर देती थी. माय तो अपने बच्चों के खुआशों को पूरा करने के लिए हर हद से गुजर जाती हैं. और आप भी ऐसा करती थी. बाबा के गुजर जाने के बाद आपने हमें पूरी दुनिया से बचा कर रखा. दानी अब आपको क्या हो किया है? आप ऐसी नहीं रहे हैं, आपका दिल इतना सख्त कैसे हो किया है, अमी? मेरा दिल सख्त नहीं है, शिज़ा. लेकिन मुझे सिर्फ इस बात का डर है कि वो वो इस घर पर आकर यहां भी कब्जा कर लेगी जैसे पेरे बेटे पर कर चुकी है. बहुत कलत समझ रही हैं आप उसे. एक पर उसे इस घर में लाकर तो देखें, उसे अपना कर तो देखें, आपको अपने रवएए पर शर्मिंदगी ना होना तो मुझे कहिएगा. क्यों ज़िद हो गई है मुझे बच्पन में वो जब भी कोई खायश हज़द करता था। उसके बाबा कैसे पूरा करते थे। एक बारादी रात को आईसक्रीम खाने की परमाईश करती। बाहर बारिश थी लेकिन वो वो सब कुछ भूलकर उसके लिए आईसक्रीम लेने चले दी। कहते थे, मेरे बच्चों के मुझे कुछ तुक ले और पूरी ना करो। ऐसा कैसे हो सकता। और आज वहानिया को बनाने की खायश कर रहे तो मैं उसकी उस खायश के आड़े आड़ी। आखर क्यों। शेसा ठीक कहती है, मेरे दिल सखत हो गया। क्यूंके मैं क्रीन हूं।